उत्तर प्रदेश में हिंदू गर्दी वाले बयान पर हंगामा खड़ा हो गया। मेरठ शहर विधानसभा सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार रफीक अंसारी ने एक दिन पहले प्रचार के दौरान यह विवादास्पद बयान दिया था, जिसका वायरल वीडियो बीजेपी की ओर से जारी किया गया, जिसमें समर्थकों से घिरे समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी रफीक अंसारी योगी सरकार को घेरने के चक्कर में विवादास्पद बयान दे बैठे।
इन पांच साल के अंदर पूरी हिंदू गर्दी मचाई उन्होंने, हर थाने में हिंदू गर्दी मचाई है।
इतना ही नहीं, उन्होंने मुस्लिम समुदाय के लोगों को दबाने का आरोप भी राज्य सरकार पर मढ़ दिया, जिस पर बीजेपी भड़क गई और उसने रफीक अंसारी के आरोपों को बेबुनियाद बताया।
अब ये तो जनता नारा दिया करती है, एक हिंदू हित की बात करेगा वही दिल्ली पे राज करेगा, इसमें कोई क्या करेगा।
रफीक अंसारी से पहले मेरठ दक्षिण सीट से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार आदिल चौधरी के चुनाव बाद बदला लेने वाले वायरल वीडियो पर भी खूब हंगामा हुआ था। वहीं अपने विवादास्पद बयान पर घिरते ही समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार रफीक अंसारी सामने आया और उन्होंने इस बार राज्य सरकार पर तानाशाही का आरोप लगा दिया।
इन्होंने ठोकर नीति अपनाई है, माइनॉरिटी के लोगों को मारा, दलितों को मारा और पंडितों को मारा, पिछड़ों को मारा। ये ठोकर नीति है, तानाशाह सरकार है।
sau baat ki ek baat यह कि 2017 के विधानसभा चुनाव में मेरठ की सात विधानसभा सीटों में सिर्फ शहर सीट पर ही समाजवादी पार्टी जीती थी, जबकि बाकी सीटों पर बीजेपी का परचम लहराया था। इस बार भी समाजवादी पार्टी ने पिछले चुनाव में बीजेपी के दिग्गज नेता लक्ष्मीकांत वाजपेयी को हराने वाले रफीक अंसारी को इसी सीट से अपना उम्मीदवार बनाया, जिनके विवादास्पद बयान पर सियासी संग्राम छिड़ गया। मुंबई के मुलुंड से हैरान करने वाला एक वीडियो सामने आया। वहां चार बदमाशों ने हथियारों के दम पर एक कारोबारी के दफ्तर में घुसकर 75 लाख रुपए लूट लिए। ये घटना वहां लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई, जिसमें चारों बदमाश दफ्तर के अंदर हाथों में पिस्तौल लिए दिखाई दिए। उनमें एक बदमाश ने वहां एक आदमी पर बंदूक तान दी और फिर उसे एक तरफ बैठा दिया, जबकि बाकी के तीन बदमाशों ने भी पिस्तौल से वहां मौजूद लोगों को डराया। कुछ देर बाद एक बदमाश आगे आया और वहां रखे पैसे निकालकर बैग में भरता दिखा। एक दूसरे आदमी ने भी वहां रखे पैसे उसी बैग में भर दिए। इस दौरान दफ्तर में मौजूद लोग डर के मारे अपनी अपनी जगह पर बैठे रहे। लूट की जानकारी मिलते ही पुलिस और क्राइम ब्रांच की टीम मौके पर पहुंची और घटना की जांच शुरू कर दी। उत्तराखंड में कांग्रेस ने मुफ्त बिजली का वादा किया। उत्तराखंड विधानसभा चुनाव के लिए प्रियंका गांधी ने देहरादून में पार्टी का घोषणा पत्र जारी कर दिया। इसमें वादा किया गया कि राज्य में सभी लोगों को 200 यूनिट मुफ्त बिजली मिलेगी। इसके अलावा सरकारी बसों में महिलाओं को मुफ्त यात्रा की सुविधा दी जाएगी।
सरकारी बसों में महिलाओं को मुफ्त यात्रा मिलेगी।
पाकिस्तान के सिंध प्रांत में कुछ लोगों ने एक हिंदू कारोबारी की गोली मारकर हत्या कर दी। इन हमलावरों ने गोली मारने से पहले उस कारोबारी को अपनी जान बचाने के लिए भारत जाने की धमकी भी दी। इस हमले के बाद वहां कई लोगों ने मिलकर थाने के बाहर प्रदर्शन किया और आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की। जम्मू कश्मीर के पुंछ में हुई बर्फबारी में एक बस फिसल गई। इस हादसे में बस में बैठे 10 लोग घायल हो गए।
बिहार के हाजीपुर में पुलिस वालों ने हेलमेट नहीं पहनने पर एक बिजली विभाग के कर्मचारी का चालान काट दिया। आरोप है कि इससे गुस्साए कर्मचारी ने कुछ घंटों के लिए उस थाने की बिजली ही काट दी। बड़ी breaking news अमेरिका से। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने पूर्वी यूरोप यानी रूस के बिल्कुल पड़ोस में अमेरिका की सेना की और तैनाती को आधिकारिक तौर पर मंजूरी दे दी। इसके तहत करीब 2000 अमेरिकी सैनिक यूरोप के देश पोलैंड में तैनात किए जाएंगे और कुछ हजार सैनिकों की तैनाती रोमानिया जैसे नाटो से जुड़े यूरोप के देशों में होगी। अमेरिका नाटो का सदस्य है, पहले ही उसकी ओर उसकी ओर नाटो की सेनाएं पूर्वी यूरोप में रूस से लोहा लेने के लिए तैनात हैं, लेकिन बाइडेन ने इसके अलावा वहां फौज की और तैनाती के लिए हामी भर दी। वहीं खबर है कि अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पुतिन ने अपनी प्राइवेट सेना बुला ली है। मतलब साफ है कि हालात सुधरते नहीं दिख रहे, दोनों महाशक्तियों में जंग के आसार गहराते जा रहे हैं। पवन शर्मा हमारे साथ जुड़ रहे हैं। पवन, क्या पता चल रहा है?
जी किशोर, खबर है कि यूक्रेन की सीमा पर अब पुतिन की प्राइवेट आर्मी भी लड़ेगी, जिसे वैगनर ग्रुप के नाम से जाना जाता है, जिसमें लगभग 3000 के करीब सैनिक हैं और इन्हें किलर आर्मी का भी नाम दिया गया है। हालांकि यूक्रेन ने रूस से कहा है कि अगर हालात सामान्य बनाने हैं तो अपने सैनिकों को बॉर्डर से पीछे हटाए। और यहां पर यह भी बता दें कि इस वैगनर ग्रुप के ऊपर यूरोपियन संघ ने भी प्रतिबंध लगाया हुआ है और रूस भी इन सैनिकों के पीछे अपना हाथ होने से इनकार करता आया है।
शुक्रिया पवन आपका। नवजोत सिंह सिद्धू के सलाहकार मोहम्मद मुस्तफा ने फिर एक विवादास्पद बयान दे दिया, जिस पर एसजीपीसी यानी शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी भड़क गई। मुस्तफा ने यह विवादास्पद बयान उस वक्त दिया जब वो अपनी पार्टी का प्रचार कर रहे थे, जिसका एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें मोहम्मद मुस्तफा ने मुस्लिम समुदाय के लोगों से बातचीत के दौरान ऐसा बयान दे दिया जिस पर विवाद खड़ा हो गया।
अपनी किताब का वो कैसे हिफाजत करते हैं पता है ना आपको? उनकी किताब पे आंच आए तो क्या करते हैं वो?
मुस्तफा के श्री गुरु ग्रंथ साहिब को किताब बताने वाले बयान पर एसजीपीसी ने ऐतराज जताया। इसके साथ ही उसने एक बयान जारी कर नवजोत सिंह सिद्धू के सलाहकार से माफी की मांग कर दी। sau baat ki ek baat यह कि इससे पहले भी मोहम्मद मुस्तफा पर भड़काऊ बयान देने के आरोप में एफआईआर दर्ज की गई थी। इसके बावजूद वो फिर अपने बयान पर विवादों में घिर गए। यूपी में प्रचार पर बीजेपी ने ममता को घेर लिया। ममता बनर्जी के मिशन यूपी पर सियासी घमासान मच गया। ममता बनर्जी 7 जनवरी को अखिलेश यादव की पार्टी का प्रचार करने के लिए यूपी पहुंच रही हैं,
तो असेंबली इलेक्शन है हमने जा रहा है अखिलेश यादव को समर्थन देने के लिए।
लेकिन ममता के यूपी दौरे पर बंगाल बीजेपी नेताओं ने हमला बोल दिया।
वही ममता बनर्जी है जो दूसरी पार्टी के नेताओं को यहाँ आने तक नहीं देती।
आईसीसी की जारी बल्लेबाजों की ताजा टी ट्वेंटी रैंकिंग में केएल राहुल एक स्थान ऊपर चौथे नंबर पर पहुंच गए। फर्जी वीजा पर ओमान गई एक भारतीय को वहां के एयरपोर्ट से भारत भेज दिया गया। इसके बाद उसे और उसके वीजा एजेंट को पुलिस ने दिल्ली एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया। ये महिला तमिलनाडु की रहने वाली है।
टोक्यो ओलंपिक्स में गोल्ड जीतने वाले एथलीट नीरज चोपड़ा को Laureus World Breakthrough of the Year award के लिए नॉमिनेट किया गया। इसी सूची में सर्बिया के टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच का भी नाम शामिल है। खेलों की दुनिया में इस विश्व खेल पुरस्कार की काफी अहमियत है। नीरज ने इस पुरस्कार के लिए नॉमिनेट होने पर खुशी जताई और इसे बड़ा सम्मान बताया। उत्तर प्रदेश के मथुरा में विकास के काम गिनवाकर सियासी दलों में क्रेडिट लेने की होड़ मच गई, जिसकी शुरुआत मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक ट्वीट से एक ट्वीट से हुई, जिसके जरिए सीएम योगी ने अयोध्या और काशी विश्वनाथ के बाद मथुरा के विकास की बात दोहराई। लेकिन बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने मथुरा में हुए विकास को अपनी सरकार की देन बताया।
उस जिले का जो थोड़ा घना विकास हुआ मेरी सरकार में हुआ, उसके बाद मथुरा जिले का कोई विकास नहीं हुआ।
मायावती के इस बयान का जवाब देने के लिए योगी सरकार के मंत्री चौधरी लक्ष्मी नारायण सामने आए।
नंदगांव हो, चाहे राधा कुंड हो, चाहे वृंदावन हो, सब जगह विकास के कार्य हुए हैं।
योगी आदित्यनाथ ने अपने ट्वीट में ब्रज तीर्थ विकास परिषद का भी जिक्र किया, जिसका गठन सरकार ने 2019 में किया था, और साथ ही दावा किया कि इस विकास परिषद ने मथुरा की तस्वीर बदल दी, जिसके तहत मथुरा वृंदावन आने वाले पर्यटकों और श्रद्धालुओं के लिए कई सुविधाएं दी गईं, जिनमें वो केंद्र भी शामिल है जहां पहुंचने वाले पर्यटकों ने राज्य सरकार के काम की जमकर तारीफ की।
सुविधाएं मिल रही है यहाँ पे, बिल्कुल भी यहाँ पोल्यूशन नहीं है। हर प्रकार की योगी जी ने पूरी व्यवस्था कर रखी है खाने पीने की।
वहीं मथुरा के साधु संतों को भी उम्मीद है कि अयोध्या और काशी के बाद मथुरा भी आध्यात्म का नया केंद्र बनेगा।
वृंदावन और पूरे ब्रजमंडल पर योगी आदित्यनाथ जी का बहुत बड़ा फोकस है।
खबर है कि वहां बने गीता शोध संस्थान को आम लोगों के लिए कुछ दिनों में खोल दिया जाएगा। sau baat ki ek baat है कि मथुरा में पहले चरण में यानी 10 फरवरी को मतदान होना है, जिसके लिए सियासी दलों के बीच विकास के मुद्दे पर वोट लेने की होड़ मची है। बीजेपी सांसद हेमा मालिनी पर दिए गए आरएलडी नेता जयंत चौधरी के बयान पर बीजेपी हमलावर हो गई। आरएलडी नेता ने एक दिन पहले यूपी के मथुरा में यह बयान दिया था, जहां उन्होंने मांट सीट से गठबंधन के उम्मीदवार संजय लाठर के लिए प्रचार किया। इसी प्रचार के दौरान वो गृह मंत्री अमित शाह को घेरने के चक्कर में मथुरा से बीजेपी सांसद हेमा मालिनी पर बयान दे बैठे।
मैं कह रहा हूँ मुझे खुश करके क्या मिल जाएगा, मुझे तो नहीं बनना हेमा मालिनी।
जयंत चौधरी का यह बयान सुनते ही मंच पर मौजूद लोग हंसने लगे, लेकिन बीजेपी को उनका यह बयान अखर गया और उसने आरएलडी नेता को निशाने पर ले लिया।
जयंत जी कभी चाहकर भी हेमा मालिनी नहीं बन सकते। हेमा जी का देश और दुनिया में एक अपना स्थान है।
इस सीट से बीजेपी ने राजेश चौधरी को अपना प्रत्याशी बनाया है, जिनके लिए कुछ रोज पहले गृह मंत्री अमित शाह ने वहां जाकर चुनाव प्रचार किया था। sau baat ki ek baat है कि मथुरा की मांट सीट पर अब तक बीजेपी कभी नहीं जीती, इसलिए इस बार पार्टी ने इस सीट पर जीत हासिल करने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक दी। तो वहीं समाजवादी पार्टी और आरएलडी गठबंधन भी इसमें पीछे नहीं है, जबकि इस सीट से आठ बार विधायक बने श्याम सुंदर शर्मा एक बार फिर बीएसपी के टिकट पर चुनाव मैदान में है। आम बजट पर संसद में बहस के दौरान राहुल गांधी ने सरकार पर निशाना साधा और आरोप लगाया कि देश में एनडीए सरकार में गरीबी और बेरोजगारी बढ़ी है।
यूपीए की सरकार ने 23 करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला था 10 साल में। हमारा आंकड़ा नहीं है, आप हंसिए, हमारा आंकड़ा नहीं है, यह सच्चा आंकड़ा है। 27 करोड़ लोगों को, 27 करोड़ लोगों को हमने गरीबी से निकाला था और 23 करोड़ लोगों को आपने गरीबी में वापस डाल दिया है।
राहुल ने निशाना साधा तो बीजेपी ने जवाब देने में देर नहीं की। उसने कांग्रेस की सोच पर सवाल उठाया और यूपीए सरकार पर तंज कसा।
इनकी सोच क्या है? इनके जो इनका जो वक्त था उस दौरे तरक्की के अंदाज निराले थे, चौतरफा करप्शन था, हर ओर घोटाले थे।
शेयर बाजार बढ़त के साथ बंद हुआ। बजट के एक दिन बाद भी बैंक और आईटी समेत सभी सेक्टरों के शेयरों में तेजी रही। इससे सेंसेक्स छह सौ छियानवे अंक उछलकर उनसठ हजार पांच सौ अट्ठावन पर बंद हुआ। साथ ही निफ्टी 203 अंक चढ़कर 17,780 पर पहुंच गया। महाराष्ट्र में बीजेपी विधायक नितेश राणे ने सिंधुदुर्ग की अदालत में सरेंडर कर दिया। उन पर सिंधुदुर्ग में एक शिवसेना कार्यकर्ता पर हुए जानलेवा हमले में शामिल होने का आरोप है। इस मामले में एक दिन पहले अदालत ने उन्हें अग्रिम जमानत देने से इनकार कर दिया था। अभिनेत्री सिमी गरेवाल ने बताया कि कॉमेडियन सुनील ग्रोवर के दिल की सर्जरी हुई, जिसके बाद कई लोगों ने उनके जल्द ठीक होने की कामना की। जहरीली शराब से लोगों की मौत पर बिहार की भागलपुर विधानसभा सीट से जेडीयू विधायक गोपाल मंडल ने विवादास्पद बयान दे दिया,
पीता काहे के लिए? मरने के लिए। तो ये बात होना चाहिए, खाली भी जगह होना चाहिए ना।
जिसके बाद आरजेडी गोपाल मंडल पर हमलावर हो गई और उन्हें तेजस एक्सप्रेस वाली घटना याद दिला दी।
ये ये अद्भुत ज्ञान जेडीयू के नेता बराबर देते रहते हैं। ये वही माननीय विधायक हैं जो चड्डी पहनकर तेजस एक्सप्रेस राजधानी में घूम रहे थे।
कर्नाटक में हिजाब और भगवा गमछे का विवाद शुरू हो गया। मामला वहां के उडुपी के कुंडपुरा के एक सरकारी स्कूल में सामने आया, जहां प्रबंधन ने सभी छात्रों को एक जैसी यूनिफॉर्म में आने का निर्देश दिया। लेकिन कुछ छात्राएं हिजाब पहनकर स्कूल पहुंची और क्लास में पढ़ाई करती नजर आईं, जिसके विरोध में हिंदू जागरण वेदिक नाम के हिंदूवादी संगठन ने भगवा गमछा मुहिम छेड़ दी और कई छात्र गले में भगवा गमछा डालकर स्कूल पहुंच गए। ये देखकर स्कूल मैनेजमेंट परेशान हो गया। उसने फिर से अपील की कि सभी छात्र एक जैसी यूनिफॉर्म पहनकर आएं, लेकिन हिंदूवादी संगठन ने साफ कर दिया कि जब तक छात्राएं हिजाब पहनकर आएंगी तब तक छात्र भगवा गमछा पहनकर आएंगे। इस मामले के तूल पकड़ने के बाद राज्य सरकार ने दखल दिया और छात्रों को कैंपस में एक स्कूल एक यूनिफॉर्म का नियम मानने का निर्देश दिया। sau baat ki ek baat यह कि उडुपी के कुंडपुरा के सरकारी स्कूल में करीब 27 छात्राएं हिजाब पहनकर पहुंची, जिसके विरोध में 40 छात्र भगवा गमछा पहनकर आ गए। उन्होंने हिंदू जागरण वैदिक संगठन नाम की वैदिक संगठन की अपील पर यह किया, जिससे विवाद बढ़ गया और राज्य सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ा।
बहुत बड़ी breaking news, वेस्टइंडीज के खिलाफ मैच से पहले टीम इंडिया के सात से आठ खिलाड़ियों को कोरोना हो गया। इनमें शिखर धवन, श्रेयस अय्यर और ऋतुराज गायकवाड़ समेत सात से आठ खिलाड़ी हैं जिनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। 6 फरवरी को वेस्टइंडीज से भारत का पहला वनडे मैच है। अमृत आनंद हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अमृत, अब क्या होगा?
किशोर, मैं कहूँ कि रोहित शर्मा की मुश्किलें बढ़ चुकी हैं क्योंकि रोहित शर्मा पहली बार कप्तानी करने जा रहे हैं और प्रमुख बल्लेबाज हैं शिखर धवन, और हालिया सीरीज में उनका प्रदर्शन काफी शानदार रहा था। और पांच से छह खिलाड़ी ऐसे हैं जिनका नाम अभी सामने नहीं आया है। शिखर धवन, श्रेयस अय्यर, ऋतुराज गायकवाड़ को आइसोलेट किया गया है और उसके बाद हम लगातार कोशिश कर रहे हैं बीसीसीआई से उन खिलाड़ियों का नाम जानने के लिए कि जो खिलाड़ी और भी पॉजिटिव पाए गए हैं, क्योंकि छह तारीख को भारत का पहला मुकाबला होना है वेस्ट इंडीज से।
शुक्रिया अमृत आपका। और बड़ी breaking news अमेरिका से। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने पूर्वी यूरोप यानी रूस के बिल्कुल पड़ोस में अमेरिका की सेना की और तैनाती को आधिकारिक तौर पर मंजूरी दे दी। इसके तहत करीब 2000 अमेरिकी सैनिक यूरोप के देश पोलैंड में तैनात किए जाएंगे। कुछ हजार सैनिकों की तैनाती रोमानिया जैसे नाटो से जुड़े यूरोप के देशों में होगी। अमेरिका नाटो का सदस्य है, पहले ही उसकी और नाटो की सेनाएं पूर्वी यूरोप में रूस से लोहा लेने के लिए तैनात हैं, लेकिन बाइडेन ने इसके अलावा वहां फौज की और तैनाती के लिए हामी भर दी। वहीं खबर है कि अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पुतिन ने अपनी प्राइवेट सेना बुला ली है। मतलब साफ है कि हालात सुधरते नहीं दिख रहे। दोनों महाशक्तियों में जंग के आसार गहराते जा रहे हैं। दो दिन पहले दो दिन पहले संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद की बैठक में अमेरिका और उसके साथियों के हाथों अपनी जबरदस्त घेरेबंदी का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए रूस ने अपना मास्टर स्ट्रोक चलाया। ऐसा मास्टर स्ट्रोक जिसने पूरे यूरोप और अमेरिका में खलबली मचा दी है। हुआ यह है कि रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका को धूल चटाने के लिए अपनी प्राइवेट फौज, अपनी प्राइवेट आर्मी को यूक्रेन में तैनात होने का आदेश दे दिया है। पुतिन की यह प्राइवेट आर्मी है रूस का कुख्यात वैगनर ग्रुप। अभी रूस के एक लाख से ज्यादा सैनिक पिछले कुछ महीनों से यूक्रेन के बॉर्डर पर तैनात हैं, लेकिन शायद रूस को नहीं लगता कि इतने सैनिकों से काम चल पाएगा। इसलिए खबर है कि राष्ट्रपति पुतिन ने फिलहाल अफ्रीका में तैनात अपनी प्राइवेट आर्मी वैगनर ग्रुप को वहां से वापस आने का आदेश दिया है। बुलावा खुद राष्ट्रपति पुतिन की तरफ से आया, इसलिए उनके एक इशारे पर रूस के किराए के सैनिक अफ्रीका से पूर्वी यूरोप के लिए चल पड़े। पूर्वी यूरोप से मतलब है पुतिन अपनी प्राइवेट आर्मी को पड़ोसी देश यूक्रेन के पास तैनात करने का प्लान बना रहे हैं। यूक्रेन पूर्वी यूरोप में है, ऐसे में साफ है कि रूस यूक्रेन पर हमला करने का पूरा मन बना चुका है या तैयारी कर रहा है कि अगर हमला हुआ तो जवाब देना है। कई मीडिया रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया है कि बड़ी तादाद में रूस के ये किराए के सैनिक पिछले महीने ही पूर्वी यूरोप में अपना मिशन पूरा करने के लिए अफ्रीका से निकल गए थे और अभी वहां से रूस के और भी प्राइवेट सैनिकों का निकलना बाकी है।
तीसरे विश्व युद्ध की आहट के बीच ये खबरें कोई हवा हवाई नहीं है, बल्कि खुद यूक्रेन की मिलिट्री इंटेलिजेंस आरोप लगा चुकी है कि रूस उससे लड़ने के लिए अपने यहाँ धड़ल्ले से भाड़े के सैनिकों की भर्ती कर रहा है। यूक्रेन के दावे में दम भी है, क्योंकि ये वही वैगनर ग्रुप है जो आज से करीब आठ साल पहले 2014 में रूस की तरफ से यूक्रेन की लड़ाई लड़ चुका है। माना जाता है कि यूक्रेन के दक्षिणी हिस्से क्राइमिया पर रूस का कब्जा कराने में उसके वैगनर ग्रुप के किराए के सैनिकों ने बेहद अहम रोल निभाया था। इतना ही नहीं, दावा है कि पुतिन के ये प्राइवेट सैनिक यूक्रेन में अंडर कवर रहकर लड़ेंगे, मतलब कि खुलकर सामने नहीं आएँगे, यानी अमेरिका और यूक्रेन के लिए लड़ाई काफी मुश्किल हो सकती है। इसी वजह से वैगनर ग्रुप को व्लादिमीर पुतिन की ऐसी अदृश्य सेना कहा जाता है जो किसी को दिखाई नहीं देती, बल्कि चोरी छिपे धावा बोलती है। पुतिन की ये प्राइवेट आर्मी टेढ़ी उंगली से घी निकालना बहुत अच्छी तरह जानती है। इसलिए वैगनर ग्रुप सिर्फ रूस तक ही नहीं सिमटा है, बल्कि उसका धंधा इंटरनेशनल है। दूसरे देश तक पुतिन के किराए के सैनिकों को हायर करते हैं। रूस के वैगनर ग्रुप के सैनिक फिलहाल मध्य अफ्रीकी देश सीएआर यानी सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक में मोर्चा संभाले हुए हैं। बीते लगभग 9 साल से सेंट्रल अफ्रीकन अफ्रीकन रिपब्लिक में गृह युद्ध छिड़ा हुआ है। 2017 में वहां की सरकार ने अपने यहां विद्रोहियों से लड़ने के लिए रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मदद मांगी थी और तभी से वैगनर ग्रुप वहां तैनात है। लेकिन पुतिन की प्राइवेट आर्मी की सेवा यूं ही नहीं मिलती, इसके लिए मोटी रकम चुकानी पड़ती है। पुतिन की प्राइवेट फौज कितनी महंगी है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उसकी मदद के बदले सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक ने रूस को अपने हीरे, सोने और यूरेनियम के भंडार को इस्तेमाल करने का ऑफर तक देना पड़ा। वहीं हाल ही में हुई एक जांच में यह सामने आया था कि रूस ने अपने पड़ोसी और पूर्वी यूरोप में अपने अहम साथी बेलारूस में लगभग दो साल पहले 2020 में राष्ट्रपति चुनाव के दौरान वैगनर ग्रुप के 200 से ज्यादा प्राइवेट सैनिक भेजे थे। वहां 2020 में हुए चुनाव में अलेक्जेंडर लुकाशेंको छठी बार बेलारूस के राष्ट्रपति चुने गए थे, जिसके बाद वहां चुनाव में धांधली के आरोपों पर जबरदस्त प्रदर्शन हुए थे। इतना ही नहीं, रूस ने सीरिया में भी किराए के ये सैनिक छोड़े हुए हैं। रूस वहां छिड़े गृह युद्ध में राष्ट्रपति बशर अल असद के साथ खड़ा है और उन्हें जीत दिलाने के लिए रूस के वैगनर ग्रुप के सैनिक जान की बाजी लगाए हुए हैं। लेकिन वहां भी वैगनर ग्रुप अपने काम के तगड़े पैसे वसूलता है। बताया गया कि रूस के किराए के सैनिकों ने आईएस के आतंकियों से सीरिया के गैस और तेल के कुएं से कब्जा छुड़ाने की एवज में तेल के कुछ कुएं ही रख लिए थे और अब रूस के किराए के ये सैनिक यूक्रेन और सीरिया के बाद सूडान, लीबिया और सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक जैसे अफ्रीकी देशों में पैठ बनाने में जुटे हुए हैं। लेकिन अब खबर है कि पुतिन के पुतिन ने इन सैनिकों को तुरंत लौटने का आदेश दे दिया है। हालांकि सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक के अधिकारियों ने इस मामले पर यह कहकर मिट्टी डालने की कोशिश की कि रूस के प्राइवेट सैनिक बस अपने घर जा रहे हैं। हालांकि इस गर्मा गर्मी के माहौल में पुतिन की प्राइवेट सेना के लौटने के पीछे रक्षा विशेषज्ञों को एक ही वजह समझ में आ रही है, डर युद्ध छिड़ने का है। लेकिन पुतिन की प्राइवेट फौज है क्या चीज, ये काम कैसे करती है? तो वैगनर ग्रुप रूस में प्राइवेट मिलिट्री कॉन्ट्रैक्टर्स की एक सीक्रेट एजेंसी है। रूस में इसे प्राइवेट मिलिट्री कंपनी कहा जाता है, लेकिन इसका काम बिल्कुल भी निजी मतलब के लिए नहीं है। वैगनर ग्रुप पूरी तरह से रूस की सरकार के इशारे पर चलता है। वैगनर ग्रुप के सैनिक रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के वो वफादार कॉन्ट्रैक्ट किलर्स की तरह हैं जो उनके एक हुक्म पर जान लेने और जान देने के लिए उतारू हो जाते हैं। वैगनर ग्रुप को रूस की सेना ने ही बनाया है, जिसका मकसद सिर्फ एक है, व्लादिमीर पुतिन की विदेश नीति को जमीन पर लागू कराना, फिर चाहे उसके लिए लोगों का खून ही क्यों ना बहाना पड़े। इस ग्रुप का टॉप कमांडर और संस्थापक दिमित्री उत्किन रूस की मिलिट्री इंटेलिजेंस एजेंसी जीआरयू की स्पेशल फोर्सेस में लेफ्टिनेंट कर्नल रह चुका है और इस ग्रुप के ज्यादातर सैनिक रूस की सेना से रिटायर हो चुके फौजी ही हैं। और जब रूस की प्राइवेट सेना का काम इतना अहम है तो उसका मालिकाना हक भी पुतिन ने अपने एक खासम खास को सौंपा है। पुतिन के इस खासम खास को रूस में उनके शेफ के नाम से जाना जाता है। ये शख्स हैं येवगेनी प्रिगोजन। वो पुतिन की इस प्राइवेट आर्मी के मालिक हैं। प्रिगोजन बरसों पहले लूट और धोखाधड़ी के जुर्म में 9 साल जेल में रह चुके हैं। जेल में, जेल से छूटने के बाद उन्होंने हॉट डॉग भेजने का काम शुरू किया और फिर कुछ वक्त बाद लग्जरी रेस्टोरेंट खोले, लेकिन उनकी किस्मत तब बदली जब 2001 में पुतिन ने उनके रेस्टोरेंट में खाना खाया। जब भी दूसरे देशों के नेता रूस की यात्रा पर पहुंचते थे तो उन्हें खाना खिलाने का जिम्मा येवगेनी प्रिगोजन को ही मिलता था। इसी वजह से येवगेनी प्रिगोजन को रूस में पुतिन का शेफ के नाम से जाना जाता है। लेकिन अब उनके कंधों पर सबसे अहम जिम्मेदारी पुतिन की प्राइवेट सेना की है। पुतिन के किराए के ये सैनिक खूंखार सैनिकों की एक ऐसी फौज है जो नियम कायदे नहीं बल्कि सिर्फ पैसे की भाषा समझती। एक अनुमान के मुताबिक रूस का किराए का एक सैनिक 3 महीने में लगभग 10 लाख रूसी रूबल कमा लेता है, मतलब भारतीय रुपयों में लगभग 10 लाख रुपए। और रूस में रहने वाले लोगों के लिए इतना रुपया बहुत ज्यादा है। सौ बात की एक बात यह कि प्राइवेट सेना उनके इशारे पर कई देशों में अंडरकवर एजेंट के तौर पर काम करती है, लेकिन रूस इससे पल्ला झाड़ता है। वो अपनी प्राइवेट सेना के वजूद को ही नहीं मानता। लेकिन पश्चिम एशिया, अफ्रीका और यूक्रेन में मानवाधिकारों के हनन की वजह से अभी दिसंबर में ही यूरोपियन यूनियन रूस की प्राइवेट सेना वैगनर ग्रुप पर प्रतिबंध लगा चुका है। संयुक्त राष्ट्र और फ्रांस भी वैगनर ग्रुप पर हिंसा के आरोप लगाते रहे हैं। न्यूज़ 18 को दिए इंटरव्यू में वित्त मंत्री ने कहा कि चुनाव आते जाते रहते हैं, लेकिन अर्थव्यवस्था सबसे जरूरी है। बजट पेश करने के बाद किसी न्यूज चैनल को दिया यह उनका पहला इंटरव्यू है।
Why would any other consideration come in, even with the elections on? Elections come and go, but the economy, particularly at this time, at this juncture, requires that strong support.
Delhi में लाल किले के करीब रोड रेज के एक मामले में पुलिस ने 24 घंटे के अंदर ही 3 लोगों को गिरफ्तार कर लिया। यह कार्रवाई पुलिस ने 3 लोगों को गोली मारने के आरोप में की। मामला पिछले महीने की 31 तारीख की रात का है, जब अपनी पत्नी के साथ घर लौट रहे एक शख्स की मोटरसाइकिल किसी दूसरी मोटरसाइकिल से टकरा गई थी। इसी बात पर उस आदमी ने उस आदमी ने अपने करीबियों को वहां बुला लिया था, जिसके बाद विवाद बढ़ता चला गया। इस घटना की एक सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई, जिसमें कुछ लोग रात के अंधेरे में इधर-उधर दौड़ते नजर आए। वहीं सड़क किनारे एक मोटरसाइकिल खड़ी दिखी, लेकिन उसी दौरान इलाके में हलचल बढ़ गई।
आरोप है कि इन्हीं में कुछ लोगों ने सरेआम फायरिंग की और वो गोली तीन लोगों को जा लगी, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और उन दो मोटरसाइकिलों को भी अपने कब्जे में ले लिया जिनसे हंगामा खड़ा करने वाले कुछ लोग वहां पहुंचे थे।
तीन लोग गिरफ्तार हैं और इसमें जो कंट्री मेड वेपन था जिससे कि फायर हुआ था वो भी बरामद कर लिया गया है।
रहने दे जिद मत कर नाहक मान भी जा, रहने दे जिद मत कर नाहक मान भी जा, मुझ पर है इस जग का भी हक मान भी जा। सौ बात की बात कही अनिल ने, माना आंधी बहुत तेज है फिर भी तू बुझने मत दे आस का दीपक मान भी जा। मिलते हैं कल, घड़ी जब इशारा करेगी नौ बजे रात का वक्त फिर होगा सौ बात की एक बात।